हलो स्टुडेंट्स आज हम करेंगे सेविक्स क्लास 10 चैप्टर 6 पॉलेटिकल पार्टीज राजनेतिक दल और वाई डू वी नीड पॉलेटिकल पार्टीज कि जो पॉलेटिकल पार्टीज है उनकी क्या जरूरत होती है देखो बेटा ये देखो जो इसका मीनिंग है ये लि देखो बेटा अ पॉलेटिकल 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 पॉलेटि ऐसा संगठित समू होता है जो चुनाव लड़ने के लिए और राजनेतिक सत्ता हासिल करने के लिए इक अठ्था के उदेश्य से काम करते हैं और जिनका जो हित है वो सामूहिक होता है एक जैसी मीतिया होती है एक जैसे काम होते हैं आगे देखो बेटा, since there can be different views on what is good for all parties try to, try to, try to the people why their policies are better than other, they seek to implement these policies by winning popular sports through elections. तो हम बेटा अगर इसकी बात करते हैं कि यह जो सामुहिक समु है, यह सामुहिक जो यह political parties है, यह सामुहिक हित को ध्यान में रखते हुए, एक मतलव की लोगों के हित को ध्यान में रखते हुए जो कारिये हैं वो करती हैं। और इस उदेश से यह इकर्थी होती है, इसी आधार पर यह दल लोगों को यह समझाने की कोशिश करते हैं कि जो ओरों की नीतिया है, उनकी नीतिया औरों से बहतर हैं। और वे लोगों का जो समर्थन है वो पाने की कोशिश करते हैं तो बेटा आपको पोलेटिकल पाल्टी का जो मेनिंग समझाया हो क्या है कि लोगों का एक ऐसा समूँ कि आपने देखा होगा हमारे आसपास हमें टॉपिक करें वाई डूवी नीड पॉलेटिकल पाल्टी तो देखो बेटा हमारे आसपास किसी हमें चाहिए राजनीती का ना पता पॉल्टिक्स का ना पता और कुछ यदि हम अपने बुजोर्ग से किसी बड़े बुढ़े से या किसी ऐसे वैक्ती से पूछते हैं जिसको जो पढ़ा लिखा नहीं है या जादा समझ नहीं है कि आप पॉलेटिकल पाल्टीज के बारे में जानते हैं तो उसको मतलब की वो बहुत ही जो पार्टिया यह कहते है बहुत ही जल्दी अंसर देगा हाँ जानता हूं इसका रीजन ये है कि वो अपनी चारों तरफ ऐसी चीजे देखता है election आते हैं election में बहुत सारी जो राजलितिक पार्टियां होती है political party होती है elections में खड़ी होती है यह होता है कि यह party इसकी साइड से यह काम करेगी और कुछ काम करेगी तो उनको यह जरूर पता हो दा यह जीतेगी यह हारेगी कुछ लोग एक party को spot कर रहे हैं दूसरे लोग दूसरी party को spot कर रहे हैं तो इस वज़े से उनको इसके बारे में knowledge जरूर होगी जो political party है वो है वो क्या होती है तो उसी को ध्यान में रखते हुए यह हमारी political parties है इसकी definition है आपकी यह कि political parties क्या होती है कि political party लोगों का एक ऐसा समू होता है जो इकठे आकर मतलब कि जो राजनीत चुनाव लड़ते हैं और सत्ता हासिल करने की कोशिश करते हैं उन वो जो लोगों के हितों का ध्यान में रखते हैं बेटा अगर political party लोगों के हित में ध्यान नहीं रखेगी लोगों के हित में काम नहीं करेगी तो नेक्स्ट मालो उस election में लोग उनको वोट कौन देगा कोई भी लोग उनको वोट नहीं देगे तो उसकी वज़ए से वो लोगों का हित को ध्यान में रखना उनका समसे महतपूर्ण काम होता है उसके साथ साथ वो मतलब की एक तरह से लोगों के विचार अपनी और आकरशित करने कोशिश करती रहती है यह नहीं होता कि एक ही political party है कोई भी election होता है वहाँ पर कई के political parties है वो काम करती है तो वो अपनी जो उन्होंने अपनी party से related जो भी मतलब की उन्होंने कुछ भी नीतिया वगेरा है या कुछ भी ऐसा कुछ बनाया है policies वगेरा बनाई है तो वो यह बताने की कोशिश करती रहती है कि जो हमारी policies है वो other partyों की जो policies है उनसे better है ताकि अपने आपको औरों से बहतर प्रूप कर दे और उसके बाद जो लोग है वो उसी को वोट दे ठीक है बेटा आगे हम अगर पॉलेटिकल पार्टी की बात करते हैं जो हमारी पॉलेटिकल पार्टीज है वो बेटा तीन चीजों से मिलकर बनी होती है आपने भी कभी पढ़ा होगा वो तीन चीजे हमारी क्या है लीडर, एक्टिव मेंबर्स, एंड फॉलोवर्स यह यह क्या होता है नेता, स्क्रिये लोग और हम यह बात करें अनुल्याई या समर्थक देखो बेटा, आपने कभी भी देखा होगा पॉलेटिकल लीडर्स को जो वोट मानते हैं और कुछ होते है एक तो तब तक किसी पॉलेटिकल जो पार्टी है उसको कोई अच्छा लीडर नहीं मिल जाता लीड करने वाला नहीं मिल जाता, नेता नहीं मिल जाता तो तब तक वो party अपने उस मुकाम पर नहीं पहुंच सकती जिस मुकाम पर उसको होना चाहिए एक तरह से मतलब कि वो party कभी भी मतलब कि जीत हासिल करने में उसको काफी मेहनत करनी पड़ेगी और लोग भी उसको पसंद नहीं करते तो सबसे जो important भूमे का होते है लीडर की होती है दूसरा क्या है the active members अपने देखा होगा political जो कोई भी लीडर है उसके आस पास काफी लोग उसी वेशबूसा में उसके साथ रहते हैं तो वो उन members को खहते हैं तरह से active members जो मतलब कि उनको support करते हैं उनके साथ मिलकर काम करते है क्योंकि एक अकेला नेता कभी भी पूरी party को संभाल के नहीं रख सकता और उसको विबिन लोगों की जरूरत होती है अपना काम करने के लिए उसके बाद हम बात करें the followers followers में स्क्रिये लोग अब एक बार बताओ अगर हमने party बना ली उसको उसमें active members भी होगे उसमें leader भी हो होंगे तो उस party का कोई महतवी नहीं रह जाएगा कोई follow यह देखो आप आज कल काफी TikTok यूज करते हो कभी आप जैसे YouTube यूज करते हो तो उसमें आप यह सोचते हो हमारे बहुत सारे followers हो जाए क्योंकि तब तक मतलब कि followers नहीं होंगे तब तक कोई अगर हम काम करते हैं तो हमें कोई follow नहीं करता है तो वही बात यहाँ पर है कि अगर लोग नहीं होंगे अगर जनता उसको support नहीं करेगी तो वो political party कभी भी जीत नहीं सकती तो इस परकार कोई भी political party तब तक सही धंग से काम नहीं कर सकती तब तक मतलब कि इन तीनों का होना political party है उसके लिए बहुत आगे देखो बेटा functions काम क्या करती है एक तरह से इसी question का answer है why do we need political parties कि political party के हमें क्या जरूरत होती है तो वो जो काम करती है वही political party के एक तरह से जरूरत है Number one ठेको बेटा The parties contest election in most democratic elections are caught mainly among the candidates put by the political parties. Parties select their candidates in different ways in some countries such as USA, members of sports of a party choose its candidates. now more and more countries are following this method in other countries like India top parties leader choose candidates for a contested election. तो पहला जो राजनेतिक दल है जो political party है उसका क्या काम होता है? मैंने बताया था political party का main काम जब political party की meaning मैंने आपको बताई थी तो उसमें मैंने बताया था कि political party है उनका main काम होता है, चुनाव लड़ना तो यही पहला फंक्शन है political parties का कि political party contest election चुनाव लड़ते हैं और अधिकांस लोकतांत्रिक देशों में चुनाव राजनेतिक दलों के द्वारा खड़े किये गए उमिद्वारों के बीच लड़ा जाता है अब यह देखो बेटा हमारा देश आपको पता ह democratic country है और democratic country जो होती है उसमें जो election होते हैं लोकतांत्रिक देशों में जो चुनाव होते हैं राजनेतिक दलों के द्वारा खड़े किये गए परतिनीधियों के द्वारा होते हैं कि जो जो candidate उन्होंने put किये हैं उनके द्वारा जो चुनाव है वो लड़ा जाता है आपने देखा होगा कि जैसे ये कहते हैं कि यहां इसको टिकट मिली है और कुछ है party का एक main leader होता है उसके द्वारा बेटा चाहे आपके लोक सभा के चुनाव हो चाहे आपके विधान सभा की चुनाव हो उसके लिए आपका क्या कर दिया जाता है कि जो आपके leaders होते हैं उनके द् से हर जो पॉलेटिकल पार्टी है अपना अलग-अलग मेंबर खड़ा करती है पुट करती है वहाँ पर कि जैसे मानलो आपकी एक्जांपल के तोर पे मैं बता देती हूँ आपकी जो में इंटरनेशनल गोल गया है जो नेशनल पार्टी आज है जैसे आपकी बीजेपी हुई आपकी कॉंग्रेस हुई तो यह क्या करेंगी कि अलग-अलग जैसे मानलो कोई एक सीट है इस सीट पे अभी इलेक्शन होना है तो यहाँ से एक-मेंबर आपकी बीजेपी खड़ा करेगी कि आपका दिल्ली में इलेक्शन हो रहा है तो तो बीजेपी ने अपना एक कंड़ यहां से खड़ा कर दिया ठीक है बेटा जहां जहां दिली में जितने भी सीटों पर चुना होना है उन सीटों पर अलग-अलग बीजेपी अपना एक के केंडिडेट खड़ा कर देगी ऐसे ही बेटा दूसरी पार्टी होगी कॉंग्रेस तो कॉंग्रेस ने भी जितनी जगे चुनाओ उन्हें वहां से एक केंडिडेट अपना खड़ा कर दिया उसके अलावा जैसे कि आपकी वहां पर आम आदमी पार्टी है तो वह भी अपना एक केंडिडेट ऐसे जितनी भी जो दिली के अंतरगर्त जो राजनेतिक दल्सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं बेटा क्या है कि पार्टीज पुट फॉर्वर्ड डिफरेंट पॉलिटिकल एंड प्रोग्राम्स एंड दा वोटर्स चूज फूज फूम आदम इच ओप उस मैनी है दिफरेंट ऑप्शिंस ऑप्शिंस और व्ट पार्टीज एंड सूटेबल पॉर्टा सोसाइटी तो उ चुनाव लड़ना चुनाव में खड़े होगे उन्होंने अपनी जो कैंडिडेट है वहां से अलग-अलग पार्टीज पार्टी ओको उनके सामने रखते है कि अगर हम जो चुनाव लड़ेंगे या चुनाव में जीतने के बाद हमने ये प्रोग्राम से ये पुलिसी बनाई है इसके अकोर्डिंग हम वर्क करेंगे तो जनता को जिसकी पुलिसी या जिसके प्रोग्राम है वो उनको पसंद करते है उनको लाइक करते है तो यह राजनेतिक दल का काम होता है नेक्स्ट जो इनका वर्क होता है वो होता है बेटा पार्टीज प्ले आ डिसेसर रॉल मेकिंग दा लॉस फॉर आ कंट्री जब पार्टी जीत जाती है तो उसके बाद जो राजनेतिक दल है वो जो उसने policy या program जनता के सामने रखे थे उसके according वो नियम बनाता है तो ये next political party का काम हो गया अगला देखो बेटा parties from and run governments की दल ही सरकार बनाते हैं और चलाते हैं और उसके बाद ये देखो बेटा as we noted last year the big policy designs are taken by the political executive that comes from the political parties की नीतियों और बड़े फैसलों के मामले में जो निर्ने है वो राजनीता ही लेते हैं कोई भी बड़े decision है या कुछ भी तो उससे related जो कुछ भी काम करना होता है वो उसके लीडर के द्वारा किया जाता है अगला ये देखो बेटा this party that laws in election play the role of the opposition to the parties in the power ये सबसे important है बेटा कि जो party चुनाओं में जीतती है वो सरकार बनाती है और हमारे जो democratic country है उसमें opposition की बहुत ही महतपूर्ण भूमिका होती है कि जो party चुनाओं में जितनी भी ये मालो चुनाओं में 6 पार्टिया खड़ी है six party हो मैं जीत गई तो उसके बाद बची पांच party जो पांच party होती है वो पांचों की पांचो पार्टि ओपूर्ण का काम करती है और opposition के बहुत ही मेह तपूर्ण भूमिका होती है अगर party के दवारा जो चुनाओं में जीत जाती है कोई भी गलत काम करती है और कुछ करती है तो उसके बारे में वो जनता को बताती है तो इस वज़े से ओपोजिशन पार्टी का बहुत ही डेमोक्रेटिक जो कंट्री है उसमें बहुत ही इंपोर्टेंट रोल होता है अगला देखो बेटा पार्टी शेप दा पबलिक ओपीनि की जो हमारी जो जनमत का निर्मान करने की कोशिश करती रहती है जिससे एक तरह से क्या फायदा होता है कि आ जो तो यह तो यह कहता है जनमत निर्मार में दल महतवपूर्ण भूमे का निभाते हैं वे मुद्दों को उठाते हैं उन पर बहस करते हैं और विबिन दलों के लाकों कारे करता देश भर में बिखरे होते हैं तो एक तरह से वो पबलिक आउपीनियन अपनी साइड करने की कोशिश करते रहते हैं अगला कल्यान कारे करम है उनको लोगों तक पहुंचाती है एक तरह से तो बेटा इस से पता चल गया कि पॉलेटिकल जो पारटी है उनकी मतलव कि वो क्या क्या काम करती है तो दुबारे से एक बार मैं आपको रिपीट करती हूँ कि पॉलेटिकल पारटी जो के लीडर है वो जहा उसके बाद वो चुनाव में जीतने के बाद उनके जो क्या कहते हैं पार्टी प्ले आ डिसेसिव रॉल इन मेकिंग दा लोग फोरा कंट्री आफ्टर देट हम बात करें कि उसके बाद वो जो गौवर्मेंट है उसको चलाते हैं में जो डिसीजन होते है वो पार्टी के लीडर के दोरा लिये जाते हैं और जो पार्टी हार जाति भोपॉजीशन की जाता है उसके अलावा जो जितनी भी जो आपकी क्या कहते हैं machinery है और welfare schemes है वो जनता तक पहुचाने का काम political parties के द्वारा किया जाता है so students आज का हमारा topic यहीं finish होता है thank you